हेलो एंड वेलकम गाइस, स्वागत है आपका हमारे चैनल India'sOFT में। आज आप सीखेंगे कक्षा दसवीं का लास्ट चैप्टर जिसका नाम है आंकड़ों का विश्लेषण। यहाँ पर आपको क्या क्या सीखना है, आपको समांतर माध्य और माध्यिका और बहुलक ये तीन चीजें सीखनी है। तो इसके बेसिक से लेकर के टफ लेवल तक के मैं आपको टॉपिक्स बताता हूँ, जिसके बाद आप सारे प्रश्नों को बना पाएंगे। तो मैं बुक का भी प्रश्न बनाऊंगा, ये आपके बुक का प्रश्न है, तो ध्यान से देखिए। आज का क्लास आप सभी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो जो बच्चे दसवीं के होंगे उनके लिए तो इंपॉर्टेंट है ही, पर जो बच्चे कॉम्पिटिशन एग्जाम का तैयारी कर रहे हैं, जो बच्चे आठवीं सातवीं के हैं, उन सबके लिए समांतर माध्य बहुत जरूरी है, कि क्योंकि उनके में भी ये टॉपिक होता है, बस नाम समांतर माध्य ना होकर के औसत होता है। ठीक, तो आज हम जानेंगे समांतर माध्य को। तो जो हम लिखते हैं समांतर माध्य, इसको अगर मैं औसत कहूँ तो गलत नहीं होगा, ठीक है, क्योंकि दोनों का अर्थ एक है। क्या? पदों का योग बटे पदों की संख्या। ठीक, दोनों यही कहते हैं, पदों का योग बटे पदों की संख्या। अब चूंकि ये आपको पता होगा, ठीक है, लगभग छठवीं के बाद से आपको पांचवीं से पता होगा पदों के बटे पदों की संख्या। तो यहाँ पर आपको सबसे पहले बेसिक प्रश्न क्या मिलता है, तो देखिए एग्जाम्पल के लिए, ठीक है, कोई फल है, ठीक है, जैसे कि फल है ए जो पाँच रुपये का है, ठीक है, फल बी सात रुपये का है, और फल सी छः रुपये का है, फल डी आठ रुपये का है, और ये कोई ई फल है जो कि दस रुपये का है। ठीक, अब घर में आपसे मम्मी, आपके मम्मी या पापा ने पूछा कि तुमने कितने सारे फल लाए, तो तुम अलग अलग नाम बता रहे हो, ए बी सी, है ना, कोई इतने रुपए का इतने रुपए का। तो औसतन फल के फल का मूल्य कितना पड़ा, ये आपसे कोई पूछ रहा है, औसत कितना पड़ा। प्रत्येक फल का मूल्य अलग अलग है, पर औसत कितना पड़ा। तो औसत मतलब क्या, औसत मतलब आपको एक एवरेज मूल्य बताना है। तो आपको क्या करना है, देखिए आपको लिखना है औसत बराबर पदों का योग बटे पदों की संख्या। तो पद एक दो तीन चार पाँच है, तो आप लिखेंगे पाँच प्लस छः प्लस सात प्लस आठ प्लस दस। कितने पद हैं भाई, पाँच पद है, इसलिए बट्टे में पाँच लिखेंगे। ठीक, आगे क्या करना है, जोड़ना है, तो तुरंत आप जोड़ सकते हैं। ठीक है, तो चलिए जोड़ते हैं, आठ दस अट्ठारह, अट्ठारह को दो मिला बीस, बीस और पाँच पच्चीस, पच्चीस और पाँच तीस इकतीस, इकतीस और ये छत्तीस। ठीक है, तो पाँच सत्ते पैंतीस, पाँच दूनी दस, तो सात दशमलव दो आपका औसत है। तो आप कहेंगे प्रतिफल या फल का एवरेज क्या निकला, सात दशमलव दो निकला। ये रहा आपका आंसर, सात रुपये बीस पैसे आप आंसर कहेंगे। अब बुक में कैसे प्रश्न मिलेंगे आपको, तो बुक निकाल करके बैठिए, अगर आपने बुक नहीं निकाला है तो। प्रश्नावली एक में आपको कुछ ऐसे प्रश्न मिलेंगे जहां पर आपको औसत ज्ञात करने को बोला जाएगा। एग्जाम्पल के लिए आपका प्रश्न नंबर चार, पांच अलग अलग शहरों में चावल के दाम का औसत। ठीक है, पांच अलग अलग शहरों में, तो ए शहर में पच्चीस रुपये दाम है, बी शहर में अट्ठाईस रुपये दाम है, और सी शहर में तीस रुपये। तो देखिए ए में है पच्चीस रुपये, बी में है अट्ठाईस रुपये, सी में है तीस रुपये, डी में है इकतीस और ई में है बत्तीस। ये कुछ अलग अलग दाम है, ठीक। आपको क्या करना है, इन दामों का औसत निकालना है। तो आप औसत लिखेंगे, औसत का सूत्र लिखेंगे, पदों का योग बटे पदों की संख्या, ठीक। अब मैं एक प्रश्न बना रहा हूं, इसको सीखने के बाद आप सारे प्रश्न बना सकते हैं, फिर चाहे वो दशमलव वाले हो, बटे वाले हो, चाहे नॉर्मल संख्या हो। तो पदों की संख्या टोटल कितने पद हैं, एक दो तीन चार पाँच, तो आप बटे में पाँच लिख सकते हैं। अब सबको जोड़ना है तो प्लस अट्ठाईस प्लस तीस प्लस इकतीस प्लस बत्तीस। अब जोड़ते हैं, चलिए एक एक करके जोड़ते हैं। तो ये दो आकर इसमें जुड़ेगा तो ये दो इधर आ गया, मतलब ये तीस और ये तीस साठ, साठ तीस नब्बे, नब्बे और तीस एक सौ बीस, एक सौ बीस में आप बीस जोड़ेंगे तो एक सौ चालीस, एक सौ चालीस और पाँच एक सौ पैंतालीस और ये एक सौ छियालीस, एक सौ छियालीस को अगर आप पाँच से डिवाइड करते हैं तो पाँच दूनी दस, पाँच निया पैंतालीस, पाँच दूनी दस, तो उनतीस दशमलव दो आपका आंसर है। तो आई होप आपको ये समझ में आया होगा और ये आंसर आपको बुक में मिल सकता है। तो ऐसे दो चार और प्रश्न हैं, तो आप इस तरह से प्रश्नों को बना सकते हैं, ठीक। अब कुछ ऐसी संख्याएं जो कक्षा आठवीं में भी है, ठीक है, औसत का, उसको देखिए। एग्जाम्पल के लिए अगर मैं एक प्रश्न लिखूं, मैंने लिखा, देखिए अब इसका टफ लेवल क्या होगा, मैंने लिखा पाँच सात एक्स आठ दस का औसत, या मैं कह सकता हूँ माध्य, औसत या माध्य दस है, तो एक्स का मान ज्ञात करें। अब देखिए प्रश्न तो औसत का ही है, पर इसमें x का मान ज्ञात करने को बोला क्योंकि बीच में एक माइनस एक्स है, तो x का मान ज्ञात करना है। तो आप पहले लिखेंगे वही पदों का योग बटे पदों की संख्या बराबर माध्य या औसत, ठीक। अब देखिए पद है आपके पास पाँच प्लस सात प्लस एक्स प्लस आठ प्लस दस बटे कितने पद हैं, एक दो तीन चार पाँच, तो बटे में पाँच लिखना है, बराबर औसत या माध्य आपको पहले से दिया है दस, तो आप लिखेंगे दस। क्लियर। पाँच का गुणा यहाँ करेंगे ला करके तो पाँच दहम पचास हो जाएगा। अब क्या बचा इधर, ये संख्या बची, इनको जोड़ लेंगे तो सात में पाँच जुड़ेगा बारह, बारह में आठ जोड़ेंगे बीस, बीस और दस तीस, तो हम लिखेंगे तीस प्लस एक्स। अब क्या करेंगे, तीस को पक्षांतर कर देंगे तो पाँच दाम तो ये पचास हो रहे हैं, प्लस तीस इधर आके माइनस तीस होगा और पचास में तीस गया बीस, अतः आप कहेंगे एक्स का मान बीस है। तो ऐसे प्रश्न आठवीं कक्षा में भी है चैप्टर सिक्स में, तो आप भी अपने प्रश्नों को सॉल्व कर सकते हैं इसी तरह से। तो ये अब सबके लिए इंपॉर्टेंट हो गया, अब हर बच्चों से प्रश्न बन जाएगा। ओके, आगे बढ़ते हैं अब हमारे माध्यिका के टॉपिक में। समांतर माध्य में बस यही होगा। अब चलिए बेसिक से समझिएगा माध्यिका को। माध्यिका ठीक, माध्यिका में भी आपको आंकड़े दिए रहेंगे, आंकड़े एक अंकों पे भी हो सकते हैं, आंकड़े दो अंकों पे भी हो सकते हैं, ठीक है। अभी हम सभी के छोटे छोटे प्रश्न जान रहे हैं, अभी सबके बड़े बड़े प्रश्न जानना है। अभी समांतर माध्य में ये बड़ा प्रश्न है समांतर माध्य का, इसको बनाएंगे, पर पहले छोटे प्रश्न सीख लेते हैं। तो अगला है माध्यिका। माध्यिका में क्या होता है, कुछ अंक दिए रहते हैं आपको, ठीक है। ये कुछ मैंने अंक लिखा, ठीक, ये मैंने बोला निम्न संख्याओं की माध्यिका ज्ञात कीजिए। तो माध्यिका में आपको क्या करना है, नियम याद में रख, ध्यान में रखना है। पहला नियम, ठीक है, अभी मैं हल नहीं कर रहा हूं, अभी मैं आपको नियम बता रहा हूं। पहला नियम, आंकड़ों को आपको आरोही क्रम में जमाना है। किस क्रम में? आरोही, जिसको हम बोलते हैं बढ़ते क्रम, ठीक, याद रहेगा। सबसे पहला काम है आंकड़ों को आरोही क्रम में जमाना है। दूसरा काम, फिर आपको देखना है कि पदों की संख्या क्या है। पदों की संख्या को आप एन कहते हैं, क्या कहते हैं? एन। वो क्या है, क्या है कहने का मतलब है कि क्या वो सम है या विषम है, ठीक, ये आपको चेक करना है। अब मान लेते हैं अगर पदों की संख्या विषम होती है, क्या होती है? विषम, तो आपको सूत्र लगाना है n plus one by two, मतलब, मतलब पदों की संख्या प्लस वन बटे दो वह पद, ठीक। अब अगर पदों की संख्या निकली सम, तो आपको लिखना है एन बाई टू वह पद plus n by two plus one वह पद पूरे का बटे दो। तो ये दो फार्मूला आपको लिखने हैं, दो नियम याद रखना है, फिर प्रश्न को बनाना है। तो सबसे पहले अगर मैं इस प्रश्न को हल करूंगा तो मैं लिखूंगा आंकड़ों को आरोही क्रम में जमाने पर, ठीक है। तो बताइए सबसे छोटा क्या दिख रहा है? सबसे छोटा, उसको पहले रखेंगे, तो सबसे छोटा दो है, उसके जस्ट बाद चार है, उसके उसके जस्ट बाद पांच है, फिर छह है, फिर सात है, फिर आठ है, फिर नौ तो नहीं है, सीधा दस है। कितने पद हो गए गिनिए, तो शुरू के तीन, तीन छः और एक सात, सात पद है हमारे पास। कितने पद है? सात, एक दो तीन चार पाँच छः सात। तो हम लिखेंगे यहाँ पर पदों की संख्या n बराबर सात है, जो कि क्या है? विषम है। तो जब पदों की संख्या विषम हो तो आप क्या करेंगे, छोटा वाला सूत्र लगाएंगे ये, ठीक है। तो आप लिखेंगे माध्यिका बराबर n plus one by two वह पद, ठीक। बहुत ही सिंपल है, बेसिक से चल रहे हैं। तो n का मान है सात, तो आपको n के जगह क्या लिखना है, सात प्लस वन ये बटे दो वह पद। अब सात में एक जुड़ेगा आठ बटे दो वह पद, दो चौक आठ करके कितना आया चार। अब वह पद जो मैं बार बार लिख रहा हूँ इसका मतलब है आपने जो आरोही क्रम में जमाया है वहां पर देखिए यहाँ पर जो कट के आया उसका मान रखना है, मतलब यहाँ चार आया। तो बताइए चौथे नंबर पे आपको क्या दिख रहा है, शुरू से गिनिए एक दो तीन चार, चौथे नंबर पे आपको छह दिख रहा है, अतः चौथे पद का मान आपको लिखना है छह, तो माध्यिका क्या आएगी छह। अब माध्यिका के जो प्रश्न होते हैं इसका आंसर आप देख के बता सकते हैं, बनाने की आवश्यकता नहीं है। तो अब शुरू हो गया टिप एंड ट्रिक्स। तो ट्रिक्स क्या है, टिप क्या है, सुनिए ध्यान से। माध्यिका मतलब होती है बीच की संख्या। जैसे मैंने ये पांच उंगली दिखाई और पूछा आपसे बताइए इनमें बीच की संख्या कौन सी है, तो आप कहेंगे ये वाला, दो इधर दो इधर छोड़ के ये हुआ बीच की संख्या, ठीक है। तो आपने देख के बता दिया कि बीच की संख्या है। सेम उसी तरह से आप देखिए इसमें सबसे पहले तो आपको आरोही क्रम में जमाना है। किस क्रम में? आरोही क्रम में। आरोही क्रम में जमा लिए तो तीन संख्या इधर छोड़ देंगे, तीन संख्या उधर, बीच में क्या निकला है? वही तो आया, वही तो आपका आंसर है, आप देख के बता सकते हैं, ठीक। अगर मैं दो संख्या को गायब कर दूं, अब आपके पास है दो चार पाँच छः सात, बताइए अब इसमें बीच की संख्या क्या है? पाँच है, क्योंकि दो इधर दो उधर छोड़े, बीच में पाँच है, तो या इसका आंसर कितना आएगा? पाँच ही आएगा। तो समझ आया, ट्रिक अच्छा लगा तो ऐसे आप तुरंत आंसर ला सकते हैं आपके कॉम्पिटिशन एग्जाम में भी। अब देखिए इसका आगे का स्टेप, हमेशा विषम संख्या हो जरूरी नहीं है। जैसे अगर मैंने आपको ये चार उंगली दिखाई और पूछा बताइए बीच में क्या है, तो ना तो आप इसको कह सकते हैं ना तो इसको, ठीक है, क्योंकि बीच में अगर ये आता तो इधर दो संख्या होनी चाहिए जो कि नहीं है, इधर दो है पर इधर नहीं है, इसको कहेंगे तो फिर इधर दो है फिर इधर नहीं है, तो बीच में दो संख्या आ रही है। कितनी संख्या आ रही है? दो। तो जब सम संख्याएं होती है तो बीच में दो संख्या आती है, तब माध्यिका पूछना है तो दोनों को जोड़ के घटा देना है। एग्जाम्पल के लिए अगर प्रश्न पूरा यही है, प्रश्न पूरा यही है, ये आपने समझ लिया, ठीक है, थोड़ा सा इसको मैं मिटा रहा हूँ, नया प्रश्न नहीं दे रहा हूँ, प्रश्न मान लीजिए यही है, हमने किसी एक संख्या को हटाया, मान लीजिए हमने दस को हटाया, किसको हटाया? दस को। अब संख्याओं का क्रम क्या हो गया, गिनिए, तीन तीन छः, ये हो गया छः। अब छः क्या है? एक सम संख्या है। क्या है भाई? एक सम संख्या है। तो जब एक सम संख्या हो, आपको आंकड़े ऐसे दिए हो जिनको जमाने के बाद आपको पता चला गिनने के बाद कि वो छः है या सात है, सॉरी आठ है या दस है, एक सम संख्या है, तो आपको माध्यिका निकालने के लिए सम वाला सूत्र लगाना है जो कि ये, तो आपको लिखना है एन बाई टू वा पद plus N by two plus one वा पद और पूरे का बटे दो। देखिए एन का मान अब छः है तो आपको लिखना है छः बटे दो वा पद प्लस छः बटे दो प्लस वन वा पद पूरे का बटे दो। छः को काटेंगे तो तीन, तो तीसरा पद, यहाँ भी आएगा तीन, पर तीन में जुड़ेगा तो चौथा पद पूरे का बटे दो। अब बताइए तीसरे पद का मान आपने जो जमाया उसमें तीसरे नंबर पे पाँच है तो तीसरे की जगह पाँच रखेंगे। चौथे पद का मान तो चौथे नंबर पे देखिए छः है, छः है ना छः, तो आपको रखना है छः बटे दो, तो छः में पाँच जोड़ेंगे ग्यारह बटे दो और ग्यारह का आधा पाँच दशमलव पाँच, ठीक है। देखिए दस का आधा पाँच होता है तो ग्यारह का आधा पाँच दशमलव पाँच, ठीक। अब ये तो बंद करके आया पाँच दशमलव पाँच, क्या हम देख के आंसर ला सकते हैं? हाँ बिल्कुल ला सकते हैं। आप देखिए दो संख्या इधर छोड़ देंगे, दो संख्या इधर, तो बीच में दो संख्या आ रही है, यही माध्य है, पर दो संख्या है तो किसी एक को लेना है, तो क्या करेंगे दोनों को जोड़ देंगे और दो से डिवाइड कर देंगे, ठीक। तो छः पाँच ग्यारह, ग्यारह का आधा साढ़े पाँच जो निकल गया, ठीक। संख्याएं हम कुछ भी लिख सकते हैं, आपको बस ध्यान रखना है। बीच में कितनी संख्या आ रही है? दो संख्या, मैंने माध्य पूछा, दोनों को जोड़ दीजिए तो तीस और ये अड़तालीस, अड़तालीस का आधा चौबीस, अतः इनका माध्य कितना होगा? चौबीस होगा। तो टिप एंड ट्रिक समझ में आया, अच्छा लगा, ठीक। अब आगे बढ़ते हैं बड़े प्रश्नों में। हाँ, इससे पहले आप बहुलक को भी समझ लीजिए, समांतर माध्य समझ लिए, माध्यिका समझ गए, अब बहुलक को भी समझ लेते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं, ठीक। तो क्लास अगर अच्छा लग रहा है तो लाइक करें, कमेंट जरूर करें, ठीक, ओके। अब बहुलक के प्रश्न, बहुलक के प्रश्न कुछ इस तरह से होते हैं। बहुलक नाम से स्पष्ट है, बहु मतलब बहुत सारे, ठीक है, बहुत सारी संख्याओं में कौन सी संख्या बहुत बार रिपीट हुई है। जैसे अगर मैं कुछ अंक लिखता हूं, ठीक, अब देखिए इसमें कौन कौन से अंक कितने बार आए हैं। तो जैसे कि अगर हम पाँच को देखें तो पाँच, एक, दो, तीन, चार, चार बार, ठीक है, एक, दो, तीन, चार, सिर्फ चार बार। आप कह सकते हैं कि पाँच यहाँ चार बार है, पाँच कितनी बार है, चार बार, ठीक। अब देखिए सात को, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, तो यहाँ सात जो है वो सात बार है, ठीक। अब और चेक कर लेते हैं, दो, एक, दो, तीन, चार, चार बार है, ठीक है, ये तो छोटा है, फिर इसको रहने दीजिए। छः को देखते हैं, एक, दो, फिर छः कहीं नहीं है, दस, एक, दो, जो कि कहीं नहीं है, आठ वहीं बस है, बाकी कहीं नहीं है, तीन यहाँ है, बाकी इस लाइन में तो है ही नहीं। तो आपने देखा इन संख्याओं में सबसे ज़्यादा बार कौन आया है, कौन सी संख्या आई है, सात आया है। तो संख्याओं में जो संख्या सबसे ज़्यादा बार आया हो उसी संख्या को आप कहेंगे बहुलक। अतः इन संख्याओं का या इन आंकड़ों का बहुलक क्या है, सात है, जो कि सात बार आया है। ये आपको हिंदी में बताना है और इसका खेल खत्म कर देना है। तो ये हो गया बहुलक, काफी सरल था, ठीक। अब हम बनाते हैं बड़े प्रश्न। तो बड़े प्रश्न की शुरुआत करते हैं प्रश्न वाली दो के पहले प्रश्न से। तो दसवीं के जो छात्र हैं अपना प्रश्न वाली दो निकाल लें। पहला है निम्न आंकड़ों का माध्य ज्ञात कीजिए। अब ये बड़े प्रश्न हैं तो इसके लिए आपको पेन और कॉपी निकाल के बैठना होगा, सिर्फ देखने से समझ में नहीं आएगा, समझते जाइए और आगे मेरे साथ बनाते जाइए जितने प्रश्न मैं बनाता हूँ, ठीक। तो चलिए पहले समझ लीजिए बेसिक से क्या कहता है प्रश्न। प्रश्न कहता है कि महिला शिक्षकों का प्रतिशत है पंद्रह से पचपन प्रतिशत, सॉरी पच्चीस प्रतिशत, पच्चीस से पैंतीस, पैंतीस से पैंतालीस, पैंतालीस से पचपन, पचपन से पैंसठ, पैंसठ से पचहत्तर, पचहत्तर से पचासी। जहां पर राज्यों की संख्या क्या है, छः ग्यारह सात चार चार दो एक। आपको बोला गया है कि निम्न आंकड़ों की सहायता से माध्य ज्ञात कीजिए तथा महिला शिक्षकों की संख्या पर पांच निष्कर्ष दीजिए, चार निष्कर्ष दीजिए या कुछ निष्कर्ष दीजिए, ऐसा आपको बोला जाता है। तो समांतर माध्य जब आप बनाते हैं, ठीक है, समांतर माध्य, तो आपको याद रखना है <clears throat> समांतर माध्य में आपको चार कॉलम बनाना है। कितने कॉलम? चार कॉलम। पहला होता है जो ऊपर के आंकड़े दिए हैं उसको वर्ग या वर्गांतराल कहते हैं, उसके लिए है। दूसरा जो नीचे में दी जाती है बारंबारता या संख्या, तो उसके लिए। तीसरा चौथा कॉलम इन्हीं दोनों की सहायता से बनता है, तो ध्यान दीजिए पहले के दो कॉलम ही दो कॉलम हुए। तीसरा क्या होता है, पहले के योग का आधा होता है। क्या कहा मैंने, पहले के योग का आधा या मध्यमान, वो तीसरा कॉलम होता है। अब जो भी यहाँ जितने से जितना होगा उनको जोड़ना है, दो से डिवाइड करना है और यहाँ लिखना है। तो पंद्रह और पच्चीस को जोड़ेंगे तो पंद्रह और पच्चीस कितने होते हैं, चालीस, चालीस का आधा बीस, ठीक। इन दोनों को जोड़ेंगे तो पच्चीस और पैंतीस होते हैं सत्तर, तो सॉरी साठ, तो साठ का आधा तीस, ये दोनों हो रहे हैं अस्सी, तो अस्सी का आधा चालीस। तो इस तरह से सभी को जोड़ना है और आधा करना है और तीसरा कॉलम बनाना है, ठीक। अंकों को लिख देना है, इनका आधा जो भी आता है जोड़ करके। इसके बाद क्या करना है, इन दोनों का गुणा कर देना है। क्या करना है, गुणा। तो छह दूनी बारह, छह शून्य शून्य, एक सौ बीस, ग्यारह तिया तैंतीस, सात चौक अट्ठाईस, पाँच चौक बीस, छह चौक चौबीस, सात दूनी चौदह, आठ एकम आठ। तो ये आपने देखा एफ एक्स कैसे निकलता है, बारंबारता और मध्यमान का गुणा करके एफ एक्स निकलता है। अब आपको क्या करना है, एक काम और करना है, इनका टोटल कर लेना है, प्लस कर देना है सबको, इनका टोटल कर देना है, इनको प्लस कर देना है। <clears throat> यहाँ जो आएगा वो सिग्मा एफ नाम देना है, यहाँ जो आएगा उसको सिग्मा एफ एक्स नाम देना है, एफ एक्स। इसके बाद क्या करना है, आपको लिखना है माध्य का सूत्र। इंग्लिश में आपको इसको एक्स पे बार से दर्शाना है, माध्य को किस कैसे दर्शाना है, एक्स पे बार। उसके बराबर लिखना है पदों का योग बटे पदों की संख्या, ये पदों का योग है, ये पदों की संख्या है, तो सिग्मा एफ एक्स बटे सिग्मा एफ, ये याद रखना है। अब इसका जो मान हुआ तेरह सौ नब्बे, इसका जो मान हुआ पैंतीस, दोनों को डिवाइड कर देंगे। भाग करने पर आपका आंसर आएगा उनतालीस दशमलव सात एक। अब ये जो मान है वो आपका माध्य है। अब आपको निष्कर्ष बताना है, निष्कर्ष कैसे निकालते हैं, देखिए ध्यान से। आप ये तो अपने गाइड वगैरह में पढ़ सकते हैं, पर याद करने वाली चीज नहीं है, दिमाग में रखिए कि निकालना कैसे है। देखिए ऊपर वाला कॉलम बताता है महिला शिक्षकों का प्रतिशत, पंद्रह से पच्चीस प्रतिशत महिलाएं शिक्षित हैं छह राज्यों में, ठीक। पच्चीस से पैंतीस प्रतिशत महिलाएं शिक्षित हैं ग्यारह राज्यों में, ठीक। पैंतीस से पैंतालीस परसेंट महिलाएं शिक्षित हैं सात राज्यों में। ये एक आंकड़ा है। तो आपको देखिए इसमें निष्कर्ष कैसे निकालना है। आप ये बोल सकते हैं कि एक ऐसा राज्य है जहां पचहत्तर से पचासी प्रतिशत महिलाएं शिक्षित हैं, ये एक निष्कर्ष हो गया जो कि इसके लिए था। देखिए एक ऐसा राज्य है जहां पचहत्तर से पचासी प्रतिशत महिलाएं शिक्षित हैं, तो हमने कह दिया ये। दूसरा, दो ऐसे राज्य हैं, या आप बोल सकते हैं चार चार ऐसे राज्य हैं, चार चार ऐसे राज्य हैं जहां पर पैंतालीस से पैंसठ प्रतिशत, ठीक है, पैंतालीस से पचपन, फिर पचपन से पैंसठ है, तो पैंतालीस से पैंसठ प्रतिशत महिलाएं शिक्षित हैं, ये आप कह सकते हैं। और जो मैं बता रहा हूं मैंने नीचे में लिखा हुआ है, आप देख सकते हैं, ठीक। अगला, ग्यारह राज्य ऐसे हैं जहां पच्चीस से पैंतीस प्रतिशत महिलाएं शिक्षित हैं, ठीक, ये आप बता सकते हैं। और क्या बता सकते हैं, सिंपल आप ये बता सकते हैं कि छह राज्य ऐसे हैं जहां पर बहुत कम, कितने प्रतिशत महिलाएं शिक्षित हैं, पंद्रह से पच्चीस प्रतिशत महिलाएं शिक्षित हैं। तो ये कुछ निष्कर्ष होते हैं जो आप आंकड़े देख करके बना सकते हैं और हिंदी में लिख सकते हैं। तो ये प्रश्न बनाने के बाद आपको ये लिखना है कंप्लीट। आपका पांच नंबर का ये प्रश्न होता है, जिसमें से तीन नंबर आपके इस पे निर्धारित होते हैं, चार आप पॉइंट आप लिख देंगे तो दो नंबर इस पे निर्धारित होंगे, ये दोनों को ढाई ढाई समझ लीजिए और आपके पांच नंबर आपको मिल जाएंगे। तो अब ध्यान दीजिए, अब हम बनाएंगे माध्यिका के प्रश्न, जो आपके प्रश्नावली दो में पांचवा प्रश्न है, ठीक। निम्न आंकड़ों की सहायता से माध्यिका ज्ञात कीजिए, ये आपको बोला जाएगा। आपको क्या करना है, जो दो कॉलम दिए होते हैं उनको सीधा बना लेना है, ठीक है। कॉलम नंबर एक, कॉलम नंबर दो। तीसरा कॉलम क्या होता है, तो देखिए समांतर माध्य के जैसे आपको जोड़ घटाव कुछ नहीं करना है कि मतलब गुणा भाग ये जैसा कुछ नहीं है। यहाँ पर आपको बस सिंपल चीज ध्यान रखना है, इन्हीं संख्याओं को यहाँ लिखना है, एक एक संख्या में जोड़ कर लिखना है, ठीक। अब इसको बोलते हैं संचयी आवृत्ति। जो तीसरा कॉलम आप बनाएंगे उसको नाम देंगे संचयी आवृत्ति। करना क्या है, पहली संख्या को सेम उतार लेना है, दूसरा जो आएगा वो इन दोनों में जुड़ के आएगा, मतलब इसको इसमें जोड़ के लिखेंगे तो बारह में एक जुड़ेगा तेरह, ये हुआ दूसरा संख्या। अब जो लिखूंगा वो मैं इसमें जोड़ के लिखूंगा, तो चार तीन सात एक और दो तीन, सैंतीस हुआ। अब सात दो नौ तीन तीन छः, ये हुआ। अब जीरो में नौ जोड़ूंगा नौ, छः में जुड़ेगा सात, ये हुआ। अब इन दोनों को जोड़ूंगा तो उन्यासी में आपको पाँच जोड़ना है तो ये हो जाएगा चौरासी। ठीक, ये क्या है भाई, ये क्या है, इनका टोटल है, तो इनका टोटल आएगा चौरासी। कितना आएगा, चौरासी। इसको आपको बोलना है एन का मान, पदों की संख्या है ना, चौरासी है। अब माध्यिका का प्रश्न है तो जो भी यहाँ पर आएगा उसको आपको दो से डिवाइड करना है। तो डिवाइड करने के बाद आया यहाँ पर दो चौक आठ, दो दूनी चार, मतलब बयालीस आया। अब आपको चेक करना है कि संचय आवृत्ति में यह मान किसके अंतर्गत शामिल होगा, यह किसमें शामिल हो सकता है। एक में नहीं होगा, बहुत छोटा है ये, तो इसमें नहीं होगा, इसमें भी नहीं होगा क्योंकि ये बहुत बड़ा है, इसमें हो जाएगा। तो जस्ट इसके अंदर शामिल हो जाएगा। तो आपको लेना है, बताना है कि वर्गांतराल में या संचय आवृत्ति में बयालीस उनसठ के अंतर्गत आएगा। ठीक, अब जिसके अंतर्गत आता है उसके सामने वाला होता है एफ, तो ये मान हो गया एफ का। इसके ऊपर वाला होता है सी एफ, क्या होता है, सी एफ। तो ये हो गया सी एफ। तो आपको दो मान निकालना है, एक सी एफ और एक एफ, और इसी के सामने वाला ये दोनों, एक एल वन होते हैं, एक एल टू होते हैं। ठीक, और इनकी दूरी देखिए कितने का है, जीरो में दस, कितने का गैप है दस, दस में कितना जोड़ेंगे कि बीस हो जाए, दस ही जोड़ेंगे ना, बीस में कितना जोड़ेंगे कि दस हो जाए, तीस, तीस हो जाए, तो दस जोड़ेंगे ना, तो वर्ग अंतराल कितनी है दस का। अब आपको इंग्लिश में यहाँ नाम लिख लेना है क्या, कि एफ का मान है बत्तीस, एफ का मान बत्तीस, सी एफ का मान थर्टी सेवन, ठीक सैंतीस, और एल वन आप बोल सकते हैं कि ये है तीस, एल वन कितना है भाई तीस है। वर्ग अंतराल कितना उसको एच कहेंगे, है ना, दूरी, तो दूरी है दस का। आपने C F F L H सब लिख लिया, तो अब जल्दी बताइए माध्यिका का सूत्र क्या होगा। ठीक, तो माध्यिका का सूत्र हो जाएगा N by two minus C F बटे एफ, यहाँ एच और यहाँ रहेगा एल। ठीक, अब एल प्लस में होगा तो आपको प्लस का चिन्ह लगाना है। अब देखिए एल का मान है तीस, तो आप लिखेंगे तीस, ठीक, प्लस एन का मान चौरासी होगा, लिख लेते हैं चौरासी बटे दो minus C F. C F का मान कितना है थर्टी सेवन है, आप लिख लेंगे थर्टी सेवन, ठीक, बटे एफ का मान, तो एफ का मान कितना है बत्तीस, एच का मान कितना है दस। अब तीस का तीस प्लस दो चौक आठ, दो दूनी चार, तो बयालीस में थर्टी सेवन घटाएंगे बटे थर्टी टू, ठीक, हाँ, तो बयालीस में सैंतीस घटाएंगे तो निकलेगा पाँच, कितना निकलेगा पाँच, यहाँ पर हम दस लिखेंगे, ठीक, तो पाँच बटे बत्तीस गुणित दस, ठीक। अब क्या कर सकते हैं आप, आप ऐसे काट सकते हैं, दो एकम दो, दो छक्के बारह, दो पंचे दस, ठीक। इसके बाद क्या होगा, इसके बाद ये होगा कि पाँच पंचे आपको पच्चीस लिखना है बटे सोलह का सोलह, ठीक। इसके बाद क्या करना है देखिए, इसके बाद आपको इनका गुणा करना है या इनका भाग कर सकते हैं, ठीक है। तो जैसे अगर आपने सोलह और पच्चीस का भाग किया तो सोलह दूनी बत्तीस ज़्यादा होगा तो सोलह एकम सोलह, पंद्रह में सोलह जाएगा नौ, एक से कट गया, पॉइंट लगाया जीरो लगा, ठीक है। सोलह पंचे अस्सी, सोलह छक्के छियानवे ज़्यादा होगा तो सोलह पंचे अस्सी, दस बचा, ठीक, दस बचा एक जीरो लगा लगा सकते हैं, तो सोलह छक्के आपको छियानवे लिख लेना है, चार बचा दस जीरो लग जाएगा, सोलह पंचे अस्सी ज़्यादा, सॉरी सोलह दूनी बत्तीस, सोलह तीन अड़तालीस, तो सोलह दूनी बत्तीस, जीरो लगा, ठीक है, सोलह पंचे अस्सी, तो क्या आया एक दशमलव पाँच छः दो पाँच। तो आपको लिखना है ये तीस, अब ये आपस में डिवाइड होकर क्या है one point five six two five. अब आपको क्या करना है, दोनों को जोड़ना है, तो तीस में एक जोड़ दीजिए, इकतीस दशमलव पाँच छः दो पाँच, ये आपका आंसर है। ठीक, तो देखिए बहुत ही सिंपल तरीके से मैंने समझाया। इसी सारणी को आपको यहाँ बनाना है तो पहले को लिखो, दूसरा दूसरा जोड़ के लिखो, तीसरा तीसरा जोड़ के लिखो, चौथा चौथा जोड़ के लिखो, जोड़ जोड़ के लिखते जाओ, जो टोटल होता है ये, इसी को आप एन बोलेंगे तो एन का मान कितना है चौरासी। इसको तुरंत आपको दो से डिवाइड करना है। अगर एक विषम संख्या होती है तो एक जोड़ कर डिवाइड करना है। डिवाइड करने के बाद देखना है कि वो किसके अंतर्गत शामिल होती है, जिसके अंतर्गत आता है उसके सामने वाला एफ और ये एल और उसके जस्ट ऊपर वाला C F, F C F F L और इनकी दूरी होती है एच। सब मान को लिख लीजिए, मान भरिए, बनाइए, आपका आंसर आ जाएगा। सरल तरीका यही है कि इनको आपस में काट लीजिए, फिर दशमलव को तुरंत जोड़ लीजिए, या फिर आप ऐसे गुणा करके जोड़ के फिर भाग कर सकते हैं, तो काम बढ़ जाएगा। ये काफ़ी सरल था। तो कैसा लगा, समझ आया? ठीक, तो अब हम देख लेते हैं बहुलक। माध्य के आपने बड़े प्रश्न देख लिए, माध्यिका का भी देख लिया, अब आपको बहुलक जानना है। ठीक, पाँच सोलह बारह तीन दो। ठीक, यहाँ पर आपको करना क्या है, बहुलक के प्रश्न में बस ये ध्यान रखना है, ना तो चार कॉलम ना तो तीन कॉलम, बस वही कॉलम जो आपके प्रश्न में दिया है वो दो कॉलम। ठीक, अब तुरंत आपको चेक करना है दूसरे कॉलम में कि सबसे बड़ा अंक कौन सा लिखा है दूसरे कॉलम में, सबसे बड़ा अंक इनमें सबसे बड़ा क्या दिख रहा है, तो सबसे बड़ा मेरे को तो सोलह दिख रहा है। क्या दिख रहा है भाई, सोलह। ठीक, तो जो सोलह होगा उसको आप कहेंगे एफ वन, क्या कहेंगे एफ वन। उसका जस्ट जो ऊपर होगा वो कहलाएगा एफ जीरो, क्या कहलाएगा एफ जीरो। उसका जस्ट नीचे वाला एफ टू, समझ आया? तो आपको सबसे बड़ी संख्या ढूंढना है उसको एफ वन, उसके ऊपर वाला एफ जीरो, नीचे वाला एफ टू। तो आप बोल सकते हैं कि एफ वन एफ जीरो का मान पाँच, एफ वन का मान सोलह, एफ टू का मान बारह। ठीक है, ओके। अब जो एफ वन था उसके सामने वाला एल वन एल टू, तो आप एल का मान या एल वन का मान बोल सकते हैं सौ। क्या होगा भाई, सौ। अब एच लिखना है, एच का होता है वर्ग अंतराल। कितने की दूरी है, पचास की। पचास में कितना जोड़ो कि सौ हो जाए, पचासी जोड़ोगे ना पचास में, अतः वर्ग अंतराल कितना है, पचास है। बहुलक का सूत्र क्या होता है, तो देखिए याद रखना आपको बहुलक का सूत्र L one plus F one minus F zero, F one minus F zero बटे two F one minus F zero minus F two और यहाँ पर एच। ठीक, ये आपका फार्मूला है, आपको याद रखना है। अब देखिए हम फटाफट बनाते हैं। एल वन का मान सौ है, लिख लिए सौ plus F one F zero, F one और एफ जीरो, तो एफ वन क्या है भाई सोलह है, एफ जीरो क्या है पाँच है, टू में गुणा करना है एफ वन का, तो एफ वन कितना है सोलह, एफ जीरो कितना है पाँच और एफ टू कितना है बारह है, एच का मान पचास। ठीक, सोलह में पाँच गया ग्यारह, सोलह में पाँच गया ग्यारह, सोलह दूनी बत्तीस। ठीक, पाँच और बारह जोड़ करके हो गए सत्रह, ये हो गया पचास। ठीक, सौ।
बत्तीस और सत्रह घटाएंगे, वैसे सत्रह दूनी तो चौंतीस होता है, ठीक है, तो चौंतीस तो यह है नहीं, तो सत्रह घटाएंगे तो आठ दो कम पंद्रह आना चाहिए अकॉर्डिंग टू मी, ठीक है। चलिए हम देखते हैं, तो बत्तीस में हम घटा रहे हैं सत्रह, तो बारह में सात जाएगा पाँच, पाँच सात बारह, दो में एक जाएगा एक, पंद्रह ही बचा, ठीक। तो ग्यारह बटे पंद्रह गुणित पचास, इनको क्या करेंगे, पाँच दाम पचास, पाँच दिया पंद्रह, ठीक, ग्यारह दहम एक सौ दस, तो हम इधर लिख लेते हैं सौ प्लस ग्यारह दहम एक सौ दस बटे तीन, तीन से डिवाइड कर सकते हैं, फिर आप सौ में जोड़ सकते हैं, सिंपल जो मैंने बताया था। तो तीन तिया नौ, दो बचा, तीन छक्के अट्ठारह, फिर से दो बचेगा, छः आते जाएगा, मतलब बीस आते जाएगा, तो छत्तीस दशमलव छः पे बार, तो आप कहेंगे सौ प्लस छत्तीस दशमलव छः पे बार मतलब एक सौ छत्तीस, सौ में छत्तीस जोड़ेंगे एक सौ छत्तीस दशमलव छः। तो ये रहा आपका आंसर जो आपको बुक में मिल जाएगा। तो कैसा लगा, समझ आया, मजा आया? तो आप अपने चैप्टर के सभी प्रश्नों को आप इजीली बना सकते हैं बिना किसी गाइड की सहायता के, ठीक है। तो मैं आपके लिए बहुत बड़ा गाइड था, ये एग्जांपल बहुत बड़ा गाइड था, आप इसको देख करके अपने सारे प्रश्न सॉल्व कर सकते हैं। और आपको अपने चैप्टर में या अपने गणित में किसी भी तरह का डाउट है तो फिक्र की क्या है बात, जब SDMsir हो आपके साथ। आप हमारे वीडियो कि, मतलब आप हमारे चैनल में और भी वीडियो देख सकते हैं दसवीं की, और और भी क्लासेस देख सकते हैं और अपने सारे डाउट क्लियर कर सकते हैं। अगर आपके पास समय कम है, आप सिर्फ कुछ सेकंड देखना चाहते हैं, तो आप हमारे शॉर्ट वीडियो देख सकते हैं जिसमें आपके सभी चैप्टर के सोल्यूशन आपको शॉर्ट वीडियो में मिल जाएगा। साइन थीटा, कॉस थीटा, जो भी चैप्टर होंगे सबके आपको शॉर्ट वीडियो में मिल जाएगा। प्रतिदिन वीडियो अपलोड होते हैं, तो हर वीडियो के नोटिफिकेशन आप टाइम पर पाना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।